आपनों को शिधा प्रसाराना मा का आचल सब के लिए है उसकी गोद को बाटना नहीं उसके आचल को काटना नहीं वंदे मातर गंजम उडसा के एश्रम योगी कलाकार ये शांडार प्रस्थिती और एक कादा संदिश बहुत बहुत धन्यवाद स्वातन्तरता संग्राम की भारत रतनों की जन्म भूमी याने गुजरात जो सदियों से अपनी कला संस्कृती एवन साहित्य से भी जानी गई है देश प्रेम में सराबोर आज के इस समारोह में अब कुछ रंग गुजरात की कला और संस्कृती से भी आजादी के बाद छोटे से पौधे की तरह पनपता हमारा देश आज एक विशाल बट व्रुक्ष बना है और इस व्रुक्ष से हमने पाए हैं कई विकास शीलता के फल राष्ट की उन्नती प्रगती की बात अपनी पारंपर किंद्रत्य से यहां प्रस्तुक करेंगे गुजरात के कलाकार आज राष्ट एक ता दिवस पर राष्ट की स्रेश्टिता की बात लेकर आए हैं गुजरात की ये विशेश कलाकार कि अपने आस पास देखों कैसे विरुख्षों का व्याश्टिता की अपने अपने आस पास देखों कैसे विरुख्षों का वईभाव है कोई घटादार कोई पीले पढ़नों के साथ कोई माउन कोई बोलते धुरूप की तपीश में खिले गुलमहौत शीतल छाओ देने वाला वट व्रुख्ष जिसकी सुगंद में स्वास्त का संदेश वह नीम का पेर व्रुख्ष में पिपल हूँ ऐसा सी कृष्ण ने प्यार से कहा था वो पारस पीपल सदेव वसंत से घीता आमखा व्रुख्ष प्रुख्ष जात जात कारिवारी सैयुतं प्रुखांत दोत काल भूत वीतिहारी वर्मदे वजीय पात पंक जन्नमामिदे विजर्मदे विजर्मदे विजर्मदे